हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर गिरधारी लाल शर्मा आप लोगों का S B N online classes में आपका स्वागत करता हूं। और आज हम आप लोगों के लिए Geography का वीडियो लेकर के आए, जिसमें Geography का जो लेसन है ट्वेल्थ क्लास का, उसमें विश्व में जनसंख्या संरचना है वह उसका लेसन है, वह फोर्थ लेसन लेकर के आए। और आप लोग दूसरे जो Geography के वीडियोज़ हैं वह हमारे यूट्यूब चैनल पर S B N education of group group of education S B N group of education पर आप लोग है वह सब्सक्राइब कर सकते हैं और नए वीडियोज है वह प्राप्त कर सकते हैं। आज हम देखते हैं विश्व में जनसंख्या संरचना। और जनसंख्या संरचना है वह विश्व के अंदर जो जनसंख्या की संरचना है, बनावट है, वह किस प्रकार की है। इसमें जनसंख्या संरचना से आशय ये है जनसंख्या की वे सामाजिक विशेषताएं, जनसंख्या की वे सामाजिक विशेषताएं विशेषताएं जिनका मापन किया जा सके, जिनका मापन हो सके, और दो है वह कोई भी है वह आपस में दो देशों के बीच में आपस में तुलना की जा सके, यह जनसंख्या संरचना है वह कहलाती है। जनसंख्या की सामाजिक विशेषताएं और उनका मापन भी किया जा सके तथा दो देशों के बीच में आपस में किसी आधार पर तुलना की जा सके, इसको जनसंख्या संरचना के नाम से जाना जाता है। जनसंख्या संरचना काम क्या आती है, इसमें अध्ययन करते हैं हम आयु समूह है, जनसंख्या संगठन या फिर साक्षरता या लिंगानुपात या है वह व्यवसाय, इनका है वह अध्ययन करते हैं। इसके आधार पर हमें ये पता लगता है कि किस देश की जो सामाजिक आर्थिक विकास की गतिविधियां हैं वह किस प्रकार की हैं, वह उच्चतम श्रेणी है या मध्यम श्रेणी में है या निम्न श्रेणी में है। सामाजिक आर्थिक विकास, सामाजिक आर्थिक सांस्कृतिक विकास किसी देश में ज़्यादा हुआ है या कम हुआ है, इसका प्रतिपादन का पता लग जाता है। वह जनसंख्या संरचना के बारे में हमें पता चलता है, उसकी जो सामाजिक विशेषताओं का है वह पता लग चलता है। तो बॉयज दोबारा आगे हम देखते हैं जनसंख्या संरचना में कौन कौन सी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। फर्स्ट रूप है आयु समूह है। आयु समूह आयु समूह के अंदर हमारे यहाँ पर है वह हर देश में हर देश में जनसंख्या की जो जनगणना करते हैं, इस जनगणना में विभिन्न प्रकार के आयु समूह बनाए जाते हैं, जैसे पाँच से दस वर्ष, दस से है वह दस से पंद्रह वर्ष, पंद्रह से बीस वर्ष, जीरो से पाँच वर्ष, इस तरह के भी आयु समूह है वह बनते हैं। इन आयु समूह से है वह जनसंख्या की आवश्यकता का ज्ञान होता है, आवश्यकता का ज्ञान होता है कि जनसंख्या को किन चीज़ों की आवश्यकता है। जैसे मान लीजिए जीरो से पाँच वर्ष तक के कोई बच्चे हैं, अब इन बच्चों को आवश्यकता है समय पर है वह पोषाहार मिले, समय पर है वह टीकाकरण हो, टीकाकरण समय पर हो, मनोरंजन के अच्छे साधन मिले, तो यह इनकी आवश्यकता है वह रूप होता है। तो सरकारों को इनकी आवश्यकता की आपूर्ति के लिए बजट योजनाएं बनानी पड़ती हैं। ऐसे ही पाँच से दस वर्ष के जो बच्चे हैं तो उनके लिए प्राथमिक स्कूल की आवश्यकता होती है। दस से पंद्रह वर्ष के जो बच्चे हैं उनके लिए उच्च प्राथमिक स्कूल या माध्यमिक स्कूल की आवश्यकता होती है। और पंद्रह से बीस तक के जो बच्चे हैं तो उनके लिए है वह कॉलेज की उच्च शिक्षा की आवश्यकता होती है, उनको रोजगार की आवश्यकता होती है, उनको प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। इन आवश्यकताओं के लिए सरकार है वह प्रत्येक देश की सरकार है वह जन कल्याणकारी योजनाएं बनाती है। उनको लिए जैसे विद्यालयों की स्थापना करती है, टीचर्स की व्यवस्था करती है, या फिर है वह दूसरे रूप में है वह उनको उद्योगों की स्थापना करती है, उनसे है वह रोजगार प्राप्त होता है। ऐसे है वह है आयु समूह है जनसंख्या की आवश्यकता का पता लगाते हैं। इन जो वर्गों के अंदर है वह विभाजन किया जाता है। प्रत्येक देश में जनगणना होती है और इस जनगणना में इस तरह के आयु समूह एकत्रित किए जाते हैं। मुख्य रूप से इन आयु समूहों को तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। ये तीन भाग हैं, जैसे जीरो से चौदह वर्ष, यह बाल वर्ग कहलाता है, बाल वर्ग। ऐसे ही है वह पंद्रह से पैंसठ वर्ष, ये विश्व स्तर पर है वह कहलाता है। भारत में जो रिटायरमेंट की उम्र होती है वह साठ वर्ष होती है, इस कारण से ये जीरो से पंद्रह से साठ वर्ष, भारत में पंद्रह से साठ वर्ष है, लेकिन विश्व स्तर पर पंद्रह से पैंसठ वर्ष तक के है वह युवा वर्ग में शामिल किए जाते हैं, युवा वर्ग में शामिल होते हैं। ऐसे ही है वह पैंसठ वर्ष से अधिक से अधिक वाले है वह वृद्ध वर्ग में शामिल होते हैं, वृद्ध वर्ग में शामिल होते हैं। इन तीनों के अंदर बड़े रूप डिफरेंस होते हैं। जैसे बाल वर्ग है तो इसको है वह शिक्षा की आवश्यकता होती है। यह जो जनसंख्या है वह अकार्यशील जनसंख्या होती है, अकार्यशील जनसंख्या होती है जो काम नहीं करती, अकार्यशील जनसंख्या होती है।
ये भी अकार्यशील जनसंख्या होती है, अकार्यशील जनसंख्या होती है। इसके अलावा जो विकासशील देश होते हैं वहाँ पर महिलाएं भी अकार्यशील जनसंख्या में शामिल की जाती हैं, लेकिन विकसित देश होते हैं तो वहाँ पर महिलाएं पुरुषों के बराबर काम करती हैं, वो कार्यशील जनसंख्या में शामिल किए जाते हैं। तो युवा वर्ग होता है यह बिल्कुल कार्यशील जनसंख्या में शामिल होता है। जो जनसंख्या में काम करते हैं वह युवा वर्ग ही होता है जो उत्पादन करता है, और उस उत्पादन के ऊपर है वह उस उत्पादन से जो होने वाली आय है उसके ऊपर ये अकार्यशील जनसंख्या वाले जैसे बाल वर्ग है, वृद्ध वर्ग है या महिला वर्ग है, ये उस युवा वर्ग पर डिपेंड होते हैं, निर्भर होते हैं, उनसे है वह उनको वहाँ से आय प्राप्त होती है। अब है इससे है वह देश की आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक चीज़ों का है वह पता लगता है, उसके डेवलपमेंट का, विकास का पता लगता है। जैसे जिस देश में है वह युवा वर्ग ज़्यादा होता है, जिन देशों में युवा वर्ग की प्रधानता होती है तो उसमें युवा वर्ग काम ज़्यादा करता है, कार्यशील जनसंख्या काम ज़्यादा करता है, इस कारण से उत्पादन अधिक होता है, और उत्पादन अधिक होता है इस कारण से है वह उस देश का आर्थिक विकास अधिकतम होता है। जिस देश के पास में बाल वर्ग, वृद्ध वर्ग अधिक होते हैं तो ये अकार्यशील जनसंख्या होती है, ये काम कम करती है, इस कारण से वहाँ पर आर्थिक संसाधन कम पाए जाते हैं, आर्थिक प्रतिरूप से वो पिछड़ा हुआ देश है वह पाया जाता है। अब इन रूपों के अंदर हम देखें तो बाल वर्ग आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा पिछड़े देशों में मिलेगा। पिछड़े देश, बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए देश हैं, उनके अंदर बाल वर्ग है वह अधिक पाया जाता है। जैसे अफ्रीकन देश, नाइजीरिया में सबसे कम मानव सूचकांक है। नाइजीरिया है, चाड है, यहाँ पर कांगो है, अंगोला है, बोलिविया है, दक्षिण अफ्रीका है। इन देशों के अंदर क्या है, जनसंख्या के अंदर डेवलपमेंट नहीं हो पाया। तो डेवलपमेंट नहीं हो पाया इस कारण से है वह इनमें जन्म दर भी अधिक है और मृत्यु दर भी अधिक है, और जन्म दर और मृत्यु दर अधिक होने के कारण वास्तविक वृद्धि नहीं होती, वास्तविक वृद्धि नहीं होती, इस वजह से इन के अंदर बाल वर्ग ज़्यादा देखने को मिलता है। जैसे उदाहरण के तौर पर जो कांगो के लोग हैं, कांगो देश है, अफ्रीका का कांगो देश है, इसके अंदर औसतन है वह चालीस वर्ष है, वह औसत आयु है चालीस वर्ष, यानी कि चालीस वर्ष का आदमी है वह वृद्ध हो जाता है।
क्यों? क्योंकि कांगो के अंदर घने जंगल हैं। इन जंगली भागों के अंदर जैसे ही कोई अवस्था के अंदर शरीर के अंदर उम्र बढ़ती है और थोड़ा है वह असावधान होता है तो वह किसी न किसी जानवर का शिकार बन जाता है। तो इस तरह से वहाँ पर मृत्यु दर ज़्यादा पाई जाती है। तो मृत्यु दर ज़्यादा होने के कारण जो समाज है उसमें बच्चे हैं वे ज़्यादातर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर बाल वर्ग सबसे ज़्यादा मिलेगा। यही कंडीशन नाइजीरिया की है। नाइजीरिया में गरीबी के कारण है वह मृत्यु दर ज़्यादा है और मृत्यु दर ज़्यादा होने के कारण जनसंख्या के अंदर जो बाल वर्ग है वह उसकी प्रधानता होती है। तो पिछड़े जो देश होते हैं वहाँ पर बाल वर्ग सबसे ज़्यादा पाया जाता है। युवा वर्ग, युवा वर्ग वैसे तो ज़्यादातर है वह विकसित और विकासशील दोनों देशों में पाया जाता है। विकसित देशों में भी पाया जाता है और विकासशील देशों में भी पाया जाता है, लेकिन विकासशील देशों में इसकी थोड़ी सी अधिकता है वह पाई जाती है, अधिकता रहती है। विकासशील देशों में थोड़ी सी अधिकता है, विकसित देशों के अंदर तो ये थोड़े कम पाए जाते हैं। विकसित और विकासशील देशों में दोनों में ही है वह ये ज़्यादा पाए जाते हैं, युवा वर्ग ज़्यादा होता है, ये उत्पादन ज़्यादा करता है, इस कारण से आर्थिक विकास इस युवा वर्ग पर ही है वह डिपेंड होता है। वृद्ध वर्ग केवल विकसित देशों में ही पाया जाता है, विकसित देशों में ही देखने को मिलता है। यहाँ पर जापान देश है, जापान के अंदर औसत आयु बानवे वर्ष पाई जाती है, बानवे वर्ष औसत आयु है। लंबी उम्र व्यतीत करते हैं, लंबी उम्र व्यतीत करते हैं, इस कारण से समाज में वृद्ध लोगों का प्रतिशत ज़्यादा है। जापान दुनिया में सबसे ज़्यादा वृद्ध लोग देखने को मिलते हैं। और भी है वह देश देखेंगे जैसे ब्रिटेन है, कनाडा है, यू एस ए है, ऐसे विकसित देशों के अंदर ज़्यादातर वृद्ध लोग है वह ज़्यादा देखने को मिलते हैं। ऑस्ट्रेलिया में भी है वह इनकी संख्या थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। मोरक्को देश है, यहाँ पर मोरक्को देश, यहाँ पर भी वृद्ध लोग है उनका प्रतिशत है वह ज़्यादा देखने को पाया जाता है। तो ऐसे है वह विकसित देशों के अंदर वृद्ध लोग है वह ज़्यादा पाए जाते हैं। विकसित देशों के अंदर जीवन स्तर उन्नत होता है, इस कारण से वो लंबी उम्र है वह व्यतीत करते हैं। तो जनसंख्या की आयु संरचना होती है वह जनसंख्या की तीनों स्टेज को है वह प्रभावित करती है। महाद्वीपों के स्तर पर देखें तो यहाँ पर एशिया महाद्वीप, एशिया महाद्वीप के अंदर बाल वर्ग है वह ज़्यादा पाया जाता है। विकासशील देश हैं, बच्चे ज़्यादा हैं, इसी कारण से है वह कहा जाता है कि भारत के अंदर भी है वह लगभग पैंतीस प्रतिशत है वह बाल वर्ग है। अब यही लोग हैं वह भविष्य के अंदर वृद्ध युवा वर्ग होंगे, और युवा वर्ग होंगे तो कार्यशील जनसंख्या बनेगी, उत्पादन ज़्यादा होगा, देश है वह विकसित देश के रूप में जाकर के उभरेगा। तो ऐसी स्थितियां हैं वह इन देशों के अंदर देखने को मिलती हैं, विकासशील देशों में पाई जाती हैं। विकसित देशों में विकसित देशों के अंदर यूरोप और उत्तरी अमेरिका, इनके अंदर है वह वृद्ध वर्ग है वह ज़्यादा पाया जाता है, बच्चे कम हैं, जन्म दर एक प्रतिशत से भी कम मिलती है। परिणामतः है वह जनसंख्या के अंदर वृद्ध लोगों का प्रतिशत बढ़ रहा है। ये लोग इसलिए चिंतित हैं कि भविष्य में जब बच्चे कम होंगे तो युवा कम होंगे, और युवा कम होंगे तो देश का विकास कम होगा, विकास का है वह पतन हो जाएगा। इस कारण से ये देश है वह चिंतित माने जाते हैं। और दक्षिणी अमेरिका दक्षिणी अमेरिका के अंदर ज़्यादातर विकासशील देश हैं, तो ये भी पिछड़े हुए हैं, परिणामतः इनके अंदर है वह बाल वर्ग ही वह ज़्यादा मिलता है। अफ्रीका में सबसे ज़्यादा बाल वर्ग मिलता है क्योंकि औसत आयु कम है, इस कारण से बाल वर्ग यहाँ पर है वह ज़्यादा है वह पाया जाता है। तो ऐसे है वह इनके अंदर महाद्वीपीय स्तर पर हम देख सकते हैं कि आयु की रूप प्रतिरूप है वह क्या पाए जाते हैं। ऐसे ही रूप है वह दूसरा रूप है वह देखने को मिलता है लिंगानुपात। लिंगानुपात लिंगानुपात का मतलब होता है प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की संख्या को लिंगानुपात कहते हैं। बुक में दोनों ही परिभाषाएं हैं वह दी गई हैं, प्रति हजार हजार महिलाओं पर महिलाओं पर पर पुरुषों की संख्या की संख्या, इसको लिंगानुपात कहते हैं। प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की संख्या को लिंगानुपात कहते हैं। यह विकसित देशों के अंदर परिभाषा पाई जाती है। विकसित देशों पर विकसित देशों में पुरुषों की संख्या कम होती है, महिलाओं की संख्या अधिक होती है। इस कारण से प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की संख्या है वह देखी जाती है। विकासशील देश, भारत जैसे विकासशील देश, यहाँ पर प्रति हजार हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या देखी जाती है। पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को महिलाओं की संख्या को लिंगानुपात कहते हैं, कि संख्या को लिंगानुपात कहते हैं। यह विकासशील देशों में प्रचलित है, विकासशील देशों में ही प्रचलन में है। एक बार बोर्ड परीक्षा के अंदर पूछा गया था कि लिंगानुपात किसे कहते हैं। दोनों ही परिभाषाओं को महत्वपूर्ण माना गया और दोनों ही परिभाषाओं के अंदर अंक है वह दिए गए। तो ऐसे है वह दोनों परिभाषाएं प्रचलित हैं।
विकसित देशों में प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की संख्या देखी जाती है। विकासशील देश जैसे भारत जैसे देश हैं तो इनके अंदर महिलाएं कम होती हैं, तो प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को है वह देखा जाता है। सूत्र का अगर रूप देखें तो जिनकी संख्या कम है, जैसे इसमें है वह विकसित देशों में पुरुषों की संख्या कम है, तो पुरुष जनसंख्या पुरुष जनसंख्या बटे महिला जनसंख्या महिला जनसंख्या और इंटू एक हजार एक हजार, ये लिंगानुपात का रूप होगा। अब जैसे विकासशील देश है तो इसमें महिलाओं की संख्या कम होती है, तो महिला जनसंख्या महिला जनसंख्या अपॉन पुरुष जनसंख्या पुरुष जनसंख्या और इंटू एक हजार। तो इस सूत्र के द्वारा भी है वह अपन लिंगानुपात निकाल सकते हैं। दोनों ही प्रतिरूप मान्य हैं। बात करें विश्व स्तर पर, विश्व स्तर पर है वह लिंगानुपात में भिन्नताएं देखने को मिलती हैं। लिंगानुपात में बड़ी भिन्नताएं हैं वह पाई जाती हैं। जैसे विश्व का औसत लिंगानुपात नौ सौ पिचासी है। एशिया में भी देखें तो एशिया का एक हज़ार दो है, एक हज़ार दो महिलाएं प्रति हजार पुरुष। और यूरोप का देखें, यूरोप का एक हज़ार बहत्तर है सबसे ज़्यादा, एक हज़ार बहत्तर। लेकिन अफ्रीका का देखें तो ये है नौ सौ छप्पन ही है, नौ सौ छप्पन अफ्रीका। तो ऐसे है वह लिंगानुपात का प्रतिरूप है वह पाया जाता है, विश्व स्तर पर पाया जाता है। फर्स्ट बात, विश्व के अंदर जो जन्म होता है उसमें महिलाओं की संख्या कम पाई जाती है, पुरुष संख्या अधिक होती है। परिणामतः विश्व स्तर पर लिंगानुपात के अंदर महिलाएं कम पुरुष ज़्यादा होते हैं। एक हजार पुरुषों पर नौ सौ पचासी महिलाएं ही पाई जाती हैं। लेकिन जन्म होने के बाद की जो परिस्थितियां हैं वह जनसंख्या के अंदर लिंगानुपात के प्रतिरूप को बदल देती हैं। कैसे? जिस तरह से है वह यूरोप में एक हजार बहत्तर महिलाएं प्रति हजार पुरुष पाई जाती हैं। उसका मूल कारण है कि यूरोप के अंदर महिलाओं की स्थिति समाज में बेहतर पाई जाती है, रोजगार के अच्छे अवसर हैं, सभी शिक्षित हैं, परिणामतः उन्नत जीवन स्तर है। इस कारण से महिलाओं की है वह संख्या ज़्यादा पाई जाती है। यूरोप महाद्वीप में महिलाओं की संख्या अधिक मिलती है।
ऐसे ही है वह एशिया के भागों में लगभग एक हज़ार दो सामान्य रूप में, लेकिन भारत जैसे देश में, भारत है, चीन है, भारत के अंदर नौ सौ चालीस महिलाएं प्रति हजार पुरुष पाई जाती हैं। बड़ा है, बड़ी मात्रा में है वह लिंगानुपात प्रतिकूल देखने को मिलता है। नौ सौ चालीस महिलाएं प्रति हजार पुरुष पाई जाती हैं। इसका मतलब जो भारत है, भारतीय समाज है, वह पिछड़ा हुआ है। सामाजिक परिस्थितियों को है वह प्रभावित करती हैं कि वहाँ का समाज है वह किस तरह का है। महिलाओं के अंदर लिंगानुपात प्रतिकूल क्यों होता है? प्रतिकूल होने का मूल कारण यह है, समाज में समाज में महिलाओं को कम वरीयता देना, महिलाओं को को कम वरीयता देना, वरीयता। जैसे भारत के अंदर है वह पुरुष प्रधान है वह समाज है, परिणामतः पुरुष को है वह समाज का संचालन करता, वंश का है वह वारिस माना जाता है। इस कारण से समाज के अंदर महिलाओं की संख्या कम पाई जाती है, क्योंकि पुरुषों को है वह वरीयता दी जाती है, महिलाओं की मृत्यु दर अधिक होती है। इसके अलावा जो प्रसव काल होता है, प्रसव काल में यानी कि जन्म के समय, जन्म के समय प्रसव काल में मृत्यु दर, महिला मृत्यु दर अधिक होना, प्रसव काल के दौरान महिला मृत्यु दर अधिक होना, महिला मृत्यु दर अधिक होना, अधिक होना। भारत जैसे देशों में बाल विवाह अधिक होते हैं। बाल विवाह अपरिपक्व अवस्था में जब बालिकाएं माता बनती हैं उस समय मृत्यु दर अधिक होती है। मृत्यु दर महिलाओं में अधिक होने के कारण पुरुषों की संख्या अधिक और महिलाओं की संख्या कम हो जाती है। तीसरा बड़ा कारण कन्या भ्रूण हत्याएं, कन्या भ्रूण हत्याएं, कन्या को है वह कन्या भ्रूण हत्याएं चिकित्सा संसाधनों के द्वारा है वह लिंग जांच करवाने के बाद में कन्या के जो शिशु होता है, यदि कन्या है तो फिर उसकी हत्या कर दी जाती है। तो इस हत्याओं के कारण भी मृत्यु दर है वह ज़्यादा रहती है। परिणामतः है वह यहाँ पर महिलाओं की संख्या कम पाई जाती है। एक कारण है महिलाओं की आर्थिक परतंत्रता। आर्थिक परतंत्रता, हमारे यहाँ पर पुरुष प्रधान समाज होने के कारण आर्थिक रूप से महिलाएं हैं वह अपने पति पर निर्भर करती हैं।
परिणामतः है वह परिवार में भी है वह रूखा सूखा भोजन लास्ट में बचा हुआ है खाने के कारण है वह उनकी शारीरिक रूप से है वह कमज़ोर होती हैं, शारीरिक रूप से कमज़ोर होती हैं, इस कारण से मृत्यु दर है वह ज़्यादा होती है। तो आर्थिक स्वतंत्रता भी एक कारण है जिसके कारण है वह महिलाओं की संख्या घटती जा रही है, पुरुषों की संख्या है वह बढ़ रही है। तो ऐसे है वह रूप है वह देखने को पाए जाते हैं, जिसकी वजह से है वह ऐसे समाज में महिलाओं की संख्या कम होगी, पुरुष जनसंख्या है वह ज़्यादा होगी। विकसित देश हैं, यूरोपीय कंट्रीज हैं, तो यहाँ पर है वह महिलाओं की बेहतर स्थिति है, साक्षरता ज़्यादा है, रोजगार के अवसर ज़्यादा हैं, इस कारण से वो रोजगार करते हैं, जीवन स्तर उन्नत पाया जाता है। महिलाओं की स्थिति बेहतर होने के कारण है वह लिंगानुपात उच्च मिलता है, समाज में महिलाओं की संख्या ज़्यादा मिलती है। महिलाओं की ये कारणों से है वह मृत्यु दर कम होती है विकसित देशों में, इस वजह से वहाँ पर है वह महिलाओं की संख्या अधिक पाई जाती है। विकसित और विकासशील देशों में जो गांव और नगरीय क्षेत्र है इसमें भी लिंगानुपात में बड़ा अंतर मिलता है। जैसे विकसित देश है, विकसित देश है और उसमें है वह या तो नगरीय क्षेत्र हो सकता है और या फिर है वह ग्रामीण क्षेत्र हो सकता है। विकसित देश में नगरीय क्षेत्र में लिंगानुपात अधिक मिलता है, अधिक मिलता है। क्यों? क्योंकि है वह विकसित देश में नगरीय क्षेत्र में अधिक लिंगानुपात मिलता है, महिलाओं की संख्या ज़्यादा मिलती है, क्योंकि महिलाएं अच्छी शिक्षा और रोजगार के साधन होने चाहिए, इसका कारण सुरक्षित महसूस करने के कारण शहरों में जाकर के बस जाती हैं, नगरों में जाकर के बस जाती हैं, इस कारण से है वह वहाँ पर नगरीय है वह क्षेत्र में लिंगानुपात अधिक है। लेकिन विकसित देशों में ग्रामीण क्षेत्र में महिलाओं का जो लिंगानुपात है वह कम पाया जाता है, ग्रामीण क्षेत्र में कम है, क्योंकि महिलाएं गांव से नगर की ओर प्रवास कर दी जाती हैं। और यही कंडीशन अगर अपन विकासशील देश पर लागू करें, विकासशील देश पर लागू करें तो है वह नगरीय क्षेत्र के अंदर जो लिंगानुपात मिलेगा वह कम मिलेगा। क्यों? क्योंकि विकासशील देशों में, भारत जैसे विकासशील देशों के अंदर नगरों में महिलाएं सुरक्षित नहीं रह पाती, उनको है वह शिक्षा रोजगार तो है वह ज़्यादा मिलता है, लेकिन फिर भी है वह सुरक्षित महसूस नहीं करती। सामाजिक दृष्टि से है वह हत्याएं या फिर बलात्कार, इस तरह की घटनाएं है वह घटित होती हैं, जिसकी वजह से ग्रामीण महिलाएं शहरों की ओर प्रवास कम करती हैं। परिणामतः है वह नगरीय क्षेत्रों में लिंगानुपात कम है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक है, ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक पाया जाता है।
क्योंकि गांव के अंदर है वह कृषि क्षेत्र होने के कारण रोजगार आसानी से मिल जाता है और उस रोजगार के कारण है वह थोड़ा बहुत है वह कार्य करती रहती हैं। तो ऐसे है वह ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाएं हैं वह प्रवास नहीं करती, इस कारण से ग्रामीण क्षेत्र में है वह लिंगानुपात ज़्यादा मिलता है। ये अप, अपवाद मिलता है, अपवाद। विकसित देशों में नगरीय क्षेत्र में जनसंख्या में लिंगानुपात अधिक, ग्रामीण क्षेत्र में कम मिलता है। लेकिन अगर विकासशील देश है तो नगरीय क्षेत्र में लिंगानुपात कम मिलता है और नगरीय क्षेत्र में लिंगानुपात, ग्रामीण क्षेत्र में लिंगानुपात अधिक मिलता है। नेक्स्ट हम जनसंख्या संरचना का रूप लेते हैं, जिसमें जनसंख्या संगठन, जनसंख्या संगठन, जनसंख्या संगठन, जनसंख्या संगठन का मतलब ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या से ग्रामीण व नगरीय जनसंख्या का अनुपात, नगरीय जनसंख्या अनुपात, अनुपात से मतलब है। कहने का मतलब यह है कि गांव में कितने लोग रहते हैं और शहर में कितने लोग रहते हैं। यदि हम इन दोनों को डिवाइड करें तो गांव और नगर के अंदर मुख्य जो अंतर होता है वह कार्य का होता है, काम का। ग्रामीण क्षेत्र में प्राथमिक क्रियाएं, आदिम आखेट है, कृषि है, संग्रहण है, मत्स्याखेट है, आदिम खनन है, पशुचारण है, इस तरह के कार्य किए जाते हैं, उसको ग्रामीण क्षेत्र कहते हैं। ग्रामीण क्षेत्र में प्राथमिक कार्य और नगरीय क्षेत्र में गैर प्राथमिक कार्य, गैर प्राथमिक कार्य, कृषि को छोड़ करके कोई भी काम जो करते हैं वह नगरीय क्षेत्र कहलाता है। विश्व स्तर पर देखें तो पूरे संसार में लगभग पचास प्रतिशत जनसंख्या नगरों में रहती है और पचास प्रतिशत ही गांवों के अंदर रहती है, ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है। पचास पचास परसेंट है वह जनसंख्या का प्रतिरूप पाया जाता है। लेकिन इसमें भी बड़ी भिन्नताएं देखने को मिलती हैं। अगर विकसित देश हैं, विकसित देश जैसे उत्तरी अमेरिका है, यूरोप महाद्वीप है, इस यूरोप महाद्वीप के देशों में और उत्तरी अमेरिका के देशों में, यानी कि विकसित देशों के अंदर लगभग अस्सी प्रतिशत जनसंख्या है वह नगरों में रहती है, अस्सी प्रतिशत नगरों में रहती है और लगभग बीस परसेंट है वह ग्रामीण क्षेत्र में रहती है। यू एस ए में नब्बे प्रतिशत जनसंख्या नगरों में रहती है और दस परसेंट जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है।
तो ऐसी भिन्नता देखने को मिलती है। ऐसे ही विकासशील देश है, विकासशील देश है तो उनके अंदर लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या गांव में रहती है, ग्रामीण क्षेत्र में रहती है, और तीस प्रतिशत जनसंख्या नगरीय क्षेत्रों में रहती है। एशिया महाद्वीप के अंदर ज़्यादातर विकासशील देश मिलेंगे, इनके अंदर सत्तर प्रतिशत जनसंख्या गाँव में और लगभग तीस परसेंट जनसंख्या है वह नगरीय क्षेत्रों के अंदर निवास करती है। यही कंडीशन अगर पिछड़े देश पर लागू करें, पिछड़े देश पर लागू करें तो वहाँ पर जैसे नाइजीरिया है तो नाइजीरिया में लगभग बीस प्रतिशत जनसंख्या है वह नगर में रहती है, नगर में रहती है, और अस्सी प्रतिशत जनसंख्या गांव में रहती है, ग्रामीण जनसंख्या है। तो ऐसा प्रतिरूप पाया जाता है। मेरा ये कहना है विकसित देशों में नगरीय जनसंख्या का बड़ा प्रतिशत पाया जाता है, वहाँ बड़े बड़े महानगर, बड़े बड़े औद्योगिक केंद्र डेवलपमेंट हुए हैं। अब इनके कारण, उद्योगों और नगरों के कारण नगरीय जो समस्याएं हैं वो वहाँ पर डेवलपमेंट हुए हैं। आवास की समस्या है, भूमि का कम होना, आवासीय भूमि की का अभाव है, पर्यावरण प्रदूषण है, भूमि प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ये नगरीय क्षेत्रों में भरपूर मिलते हैं। दुर्घटनाएं अधिक होते हैं, चिकित्सा के साधन कम होते हैं, आपस में जो सामाजिक मेल मिलाप है वह नगरीय क्षेत्रों में कम देखने को मिलता है। जिन भागों में ग्रामीण जनसंख्या है उन ग्रामीण जनसंख्या के अंदर कुछ अलग प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं, जैसे पेयजल की समस्या है, परिवहन की समस्या है, सामाजिक सुविधाओं की समस्या है। इन सुविधाओं की समस्या के कारण है वह कुछ समस्याएं हैं वह डेवलपमेंट होती हैं। मुख्य रूप से पिछड़े हुए देश में ग्रामीण जनसंख्या ज़्यादा है और विकसित देशों में नगरीय जनसंख्या ज़्यादा देखने को मिलती है। एक स्वरूप है साक्षरता। साक्षरता साक्षरता का मतलब होता है, साक्षरता किसे कहते हैं? भारत में अगर देखा जाए तो सात वर्ष मानी गई है। नेक्स्ट अपनी नेक्स्ट अपनी जो सामाजिक विशेषताएं वह उनके अंदर साक्षरता। साक्षरता का मतलब होता है भारत में सात वर्ष मानी गई है पढ़ाई लिखाई स्टार्ट करने का वर्ष, और वर्ल्ड स्तर पर है वह चौदह वर्ष माना गया है। अर्थात भारत में सात वर्ष, विश्व स्तर पर चौदह वर्ष से अधिक आयु का वह व्यक्ति जो किसी भाषा को पढ़ लिख व समझ सके साक्षर कहलाता है, उसे साक्षर कहते हैं।
साक्षर कहते हैं। सात या चौदह वर्ष, यू एन ओ में चौदह वर्ष माना गया है, भारत में सात वर्ष है, से अधिक आयु का वह व्यक्ति जो किसी भाषा को पढ़ लिख या समझ सके वह साक्षर कहलाता है। समाज में ऐसे साक्षर लोगों का प्रतिशत, यह साक्षरता कहलाती है। समाज में साक्षर लोगों का प्रतिशत होता है उसको ही है वह साक्षरता कहते हैं, साक्षरता कहा जाता है। अर्थात समाज के अंदर शिक्षित व्यक्ति है, वह शिक्षित व्यक्ति कितने हैं, वह साक्षरता कहलाती है, जो किसी भाषा के बारे में व्याकरणात्मक ज्ञान रखते हैं। साक्षरता होती है समाज के गुणात्मक पहलू को प्रभावित करती है। गुण, डेवलपमेंट क्वालिटीज वह साक्षरता से ही आते हैं। जो समाज सबसे ज़्यादा शिक्षित होगा उसमें गुण, गुणात्मक स्वरूप, गुणात्मक विकास अधिकतम होगा, और जिस समाज के अंदर साक्षरता कम होगी उस समाज का पिछड़ापन ज़्यादा होगा। उस समाज में अंधविश्वास, रूढ़ियाँ, परंपराएं ये अधिक मात्रा में होगी। उसको है वह साक्षरता से है वह नोट करते हैं। तो ऐसी साक्षरता के द्वारा है वह विश्व स्तर पर है वह डिवाइडेशन देखने का कार्य है वह किया जाता है। अपन बात करें संसार के स्तर पर जो विकसित देश हैं, विकसित देशों में साक्षरता नब्बे प्रतिशत से अधिक पाई जाती है। इनमें भी कुछ है वह देश हैं, जैसे स्वीडन है, स्वीडन, ऐसे ही फिनलैंड है, फिनलैंड ये यूरोपीय कंट्रीज के देश हैं, स्वीडन, फिनलैंड, ऐसे ही है वह जापान है, जापान है, या फिर है वह स्पेन है, स्पेन, डेनमार्क है, डेनमार्क, इनमें है वह हंड्रेड परसेंट साक्षरता है। तो ये देश छोटे छोटे हैं लेकिन विकसित स्तर पर है वह पाए जाते हैं। विकसित देशों में साक्षरता नब्बे परसेंट से अधिक मिलेगी। विकासशील देश हैं तो उसमें पचास से नब्बे प्रतिशत तक साक्षरता देखने को मिलती है। जैसे भारत है, ब्राजील है, पाकिस्तान है, इनके अंदर है वह साक्षरता कम पाई जाती है। ऐसे ही जो पिछड़े हुए जो देश हैं उनके अंदर साक्षरता का प्रतिरूप और ज़्यादा है वह देखने को मिलता है, पचास परसेंट से भी कम साक्षरता है। ज़्यादातर अफ्रीकन देश शामिल हैं, नाइजीरिया है, कांगो है, चाड है, घाना है, और इसके अलावा है अंगोला है, बोलीविया है, इस तरह के है वह देश हैं जो ये गरीब देश हैं, इनके अंदर है वह साक्षरता का और भी कम प्रतिशत देखने को पाया जाता है।
इस तरह से साक्षरता पिछड़ापन और विकसित देशों को अलग अलग करती है। विकसित देशों में अधिकतम साक्षरता है और पिछड़े देशों के अंदर कम साक्षरता है वह पाई जाती है। विश्व स्तर पर देखें तो लगभग सतहत्तर प्रतिशत है वह साक्षरता पाई जाती है, लेकिन भारत में यह चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत साक्षरता है। विश्व स्तर के औसत से भी कम साक्षरता मिलती है, जबकि विकसित देशों में सौ प्रतिशत तक साक्षरता पाई जाती है। अपन बात करते हैं व्यवसाय। नेक्स्ट, व्यवसाय। व्यवसाय का मतलब मानव अपने जीविकोपार्जन के लिए, जीविकोपार्जन, दूसरे रूप में हम कह सकते हैं भरण पोषण के लिए, पेट भरने के लिए, भरण पोषण के लिए कोई न कोई आर्थिक क्रिया करता है, कोई न कोई आर्थिक क्रिया करता है और इन आर्थिक क्रियाओं को व्यवसाय कहते हैं। मानव अपने जीविकोपार्जन के लिए या भरण पोषण के लिए कोई न कोई आर्थिक क्रिया करता है, इन्हें व्यवसाय के नाम से जाना जाता है। विश्व के अंदर जो व्यवसाय हैं वह पांच प्रकार के हो जाते हैं। प्राथमिक व्यवसाय, द्वितीयक व्यवसाय और तृतीयक व्यवसाय, चतुर्थक व्यवसाय होते हैं कुछ, और इसके अलावा आजकल पंचम व्यवसाय भी होने लगे। प्राथमिक व्यवसाय में आदिम आखेट, आदिम आखेट, संग्रहण, संग्रहण, कृषि, पशुचारण, मत्स्याखेट, मत्स्याखेट या खनन की क्रियाएं होती हैं। खनन, ये क्रियाएं हैं वह प्राथमिक व्यवसाय में शामिल होती हैं। इनके लिए मैंने शब्द जोड़ा है। सबसे पहले आदिम शब्द। आदिम शब्द का मतलब ये अगर पुराने तरीके से की जा रही हैं यह प्राथमिक व्यवसाय होंगे, लेकिन अगर है वह मशीनों का उपयोग किया जा रहा है, आधुनिक वैज्ञानिक पद्धतियों का उपयोग किया जा रहा है, तो फिर है ये द्वितीयक व्यवसाय में शामिल हो गए। तो ऐसे है वह व्यवसाय के ऊपर है वह अलग अलग प्रकार रूप होते हैं। जैसे आदिम आखेट, आखेट का मतलब शिकार करना। अगर पुराने तरीके से शिकार कर रहे हैं, जैसे पत्थर मार करके या तीर से शिकार कर रहे हैं, तो यह है आदिम आखेट हो गया, प्राथमिक व्यवसाय। लेकिन यही आखेट अगर आप बंदूक की सहायता से किया जाता है तो फिर ये द्वितीयक व्यवसाय में शामिल, क्योंकि मशीनों का उपयोग शुरू हो गया। संग्रहण अगर एकत्रित है वह मशीनों से कर रहे हैं तो द्वितीयक व्यवसाय, यदि है वह पुराने तरीकों से कर रहे हैं तो प्राथमिक व्यवसाय। ऐसे ही कृषि का प्रतिरूप देखा जाता है। अगर आप स्थानांतरणशील कृषि कर रहे हैं तो यह प्राथमिक व्यवसाय, लेकिन अगर आप मॉडर्न कृषि कर रहे हैं तो है ये द्वितीयक व्यवसाय में शामिल होता है। ऐसे ही पशुचारण और मत्स्याखेट, ये चीज़ें खनन आदि है वह प्राथमिक व्यवसायों में शामिल होते हैं।
दूसरा रूप है वह होता है जिसके अंदर जिसमें उद्योग शामिल है। उद्योग, समस्त प्रकार के उद्योग धंधे हैं, कुटीर उद्योग, लघु उद्योग, वृहद उद्योग, इनके अंदर मशीनों का उपयोग किया जाता है। तो जिनके अंदर है वह सारे मशीनों का उपयोग किया जाता है, वह सारे द्वितीयक व्यवसाय में शामिल होते हैं। ऐसे ही उच्च तकनीकी उच्च तकनीकी सेवा सेक्टर है, सेवा सेक्टर यह है वह तृतीयक व्यवसाय है। सेवाएं, सेवा सेक्टर का मतलब जिस तरह से चिकित्सा की सेवाएं, डॉक्टर डॉक्टर है वह इलाज करता है, बीमार का इलाज करता है, यह उसके लिए सेवा है। पुलिस की सेवा है, वकील की सेवा है, शिक्षक की सेवा है। ऐसे बहुत सारे सेक्टर में आजकल है वह सबसे बड़ा है वह सेक्टर है सेवा सेक्टर के रूप में, ज़्यादातर लोग है वह सेवा सेक्टर के रूप में पाए जाते हैं। तो यह व्यवसाय तृतीयक व्यवसाय कहलाता है। परिवहन सेवाएं हैं, चिकित्सा सेवाएं हैं, शिक्षा की सेवाएं हैं, वकील की सेवाएं हैं, या फिर अन्य व्यापार की सेवाएं हैं, ये है व्यापार और वाणिज्य की सेवाएं इसी में है वह शामिल हैं। तो सेवा सेक्टर है वह कहलाता है, ये तृतीयक व्यवसाय में आता है। चतुर्थक व्यवसाय होता है वह उच्च तकनीकी आधारित शिक्षा, उच्च तकनीकी शिक्षा होती है वह इसमें शामिल है, जिसके अंदर कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है। इनको अप्रत्यक्ष सेवाएं भी कहते हैं, अप्रत्यक्ष सेवा सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। यह चतुर्थक व्यवसाय में शामिल होता है। पंचम व्यवसाय और इसके अंदर है होता है वह नीति निर्माण, नीति निर्माण या फिर बड़े सलाहकार, सलाहकार सलाहकार या फिर है वह इसमें आते हैं ठेका पद्धति, ठेका पद्धति, ये हैं वह शामिल होते हैं। नीति बनाना, नीतियाँ बनाना, ये पंचम व्यवसाय में होते हैं। वो आजकल डेवलपमेंट होते हैं, जैसे उदाहरण के लिए है वह प्रधानमंत्री का सलाहकार है, तो वह इसमें पंचम सेक्टर में शामिल है। तो ऐसे है वह बड़े लोग होते वह इस सेक्टर के अंदर आते हैं। बड़े उद्योगपति आते हैं जो नीतियों को बनाने में, बड़े जो वैज्ञानिक होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, बड़े इंजीनियर होते हैं, वो इसमें शामिल होते हैं। तो उनको है वह पंचम व्यवसाय में शामिल किया जाता है। ये स्वर्ण कॉलर में होते हैं, स्वर्ण कॉलर में होते हैं, स्वर्ण कॉलर में होते हैं। तो ऐसे जो लोग होते हैं ये पंचम व्यवसाय में शामिल होते हैं। अब इनको वर्ल्ड स्तर पर लागू करते हैं। जो है वह अधिकतम पिछड़ा हुआ देश होगा उसके अंदर प्राथमिक व्यवसाय ही सबसे ज़्यादा किया जाता है।
अधिकतम जो पिछड़ा हुआ देश है उसमें ये प्राथमिक क्रियाएं सबसे ज़्यादा की जाती हैं। लेकिन यदि विकसित देश है तो ये द्वितीयक, तृतीयक, चतुर्थक, पंचम क्रियाएं सबसे ज़्यादा की जाती हैं। ये विकसित देशों के अंदर की जाती हैं। आजकल विकसित देश हैं वह विकासशील और पिछड़े देशों के अंदर है वह सहायता, तकनीकी और पूंजी की सहायता देकर के खनिज संसाधनों का दोहन बहुत ज़्यादा मात्रा में किए जा रहे हैं, जिसके कारण है वह उनका पिछड़ापन या गरीबीपन है वह ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, संसाधनों की लूट है वह मची हुई है। तो इस तरह के प्रतिरूप विश्व स्तर पर देखने को मिलते हैं। यह जनसंख्या संरचना, जनसंख्या संरचना विश्व में जनसंख्या संरचना का मतलब सामाजिक विशेषताएं जिनको माप सकते हैं या फिर दो व्यक्ति समूहों के बीच में तुलना कर सकते हैं, इनको जनसंख्या संरचना के नाम से जाना जाता है। इनमें ये सब विशेषताएं पढ़ते हैं, जैसे आयु समूह है, लिंगानुपात, जनसंख्या संगठन, साक्षरता, व्यवसाय, इनके बारे में अध्ययन करते हैं। आयु समूह मतलब जनसंख्या की आवश्यकता का ज्ञान होता है और इस आवश्यकता के अंदर है वह अलग अलग वर्गों के अनुसार आयु समूह होते हैं। जीरो से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, इस तरह के आयु समूह है वह जनगणना के समय एकत्रित किए जाते हैं, आंकड़े एकत्रित करते हैं। इनको तीन भागों में बांटते हैं, बाल वर्ग, युवा वर्ग, वृद्ध वर्ग। युवा वर्ग की जनसंख्या है उसको पंद्रह से पैंसठ वर्ष, लेकिन भारत के अंदर ये पंद्रह से साठ वर्ष तक होती है। साठ वर्ष से अधिक भारत में वृद्ध जनसंख्या में शामिल किए जाते हैं। बाल वर्ग, वृद्ध वर्ग अकार्यशील जनसंख्या होती है, वह युवा वर्ग के ऊपर है वह निर्भर करती है। विकासशील और विकसित देशों में युवा वर्ग की प्रधानता होती है। पिछड़ा हुआ देश है तो वहाँ पर बाल वर्ग सबसे ज़्यादा मिलेगा। अगर विकसित देश है, बहुत ज़्यादा विकसित है, तो वहाँ पर वृद्ध लोग है ज़्यादा मिलेंगे। सबसे ज़्यादा दुनिया में वृद्ध लोग जापान में पाए जाते हैं। लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की जनसंख्या विकासशील देशों में, या फिर प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की जनसंख्या विकसित देशों में लिंगानुपात के रूप में परिभाषित होती है। इनके अंदर है लिंगानुपात जनसंख्या की सामाजिक सांस्कृतिक गतिविधियों को है वह प्रभावित करता है। महिलाएं हैं वह सामान्य रूप से पुरुषों से है वह कम पैदा होती हैं, पुरुष ज़्यादा पैदा होते हैं, महिलाएं कम पैदा होती हैं। लेकिन उसके बाद में है वह विकसित देशों में महिलाओं को रोजगार और शिक्षा के अच्छे अवसर प्राप्त होते हैं। इस कारण से विकसित देशों के अंदर है वह महिलाओं का जीवन स्तर उन्नत होता है। परिणामतः विकसित देशों में महिलाओं की संख्या पुरुषों से ज़्यादा पाई जाती है। यूरोप के महाद्वीप के अंदर एक हज़ार बहत्तर महिला लिंगानुपात देखने को मिलता है, एक हज़ार बहत्तर लिंगानुपात मिलता है। यहाँ पर ही लैटविया है, लैटविया, यहाँ पर ग्यारह सौ सत्तासी महिलाएं, विश्व में सबसे ज़्यादा है वह ग्यारह सौ सत्तासी महिलाएं प्रति हज़ार पुरुष पाई जाती हैं। लेकिन अगर पिछड़ा हुआ देश है तो वहाँ पर है वह महिलाओं की संख्या कम पाई जाती है, पुरुषों की संख्या ज़्यादा पाई जाती है। महिला संख्या कम होने के कारण कन्या भ्रूण हत्याएं हैं, समाज के अंदर है वह पुरुषों को वरीयता देना है या फिर बाल विवाह करना है या फिर है वह इस तरह के महिलाओं की आर्थिक परतंत्रता है, इस तरह के कारण है मृत्यु दर ज़्यादा होती है। विकसित और विकासशील देशों में ग्रामीण और नगरीय क्षेत्र में है वह एक अपवाद पाया जाता है। विकसित देशों में ग्राम नगरीय क्षेत्र में लिंगानुपात ज़्यादा होता है क्योंकि गांव की महिलाएं शहरों की ओर रोजगार के लिए चली जाती हैं। लेकिन विकासशील देश हैं उनके अंदर नगरों में महिलाओं की स्थिति कमज़ोर पाई जाती है। परिणामतः ग्रामीण भागों में विकासशील देशों में लिंगानुपात ज़्यादा, नगरीय भागों में कम होता है। इसके अलावा जनसंख्या संगठन, ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या अनुपात विश्व में पचास पचास परसेंट पाया जाता है, पचास प्रतिशत नगरों में, पचास प्रतिशत गाँवों में। लेकिन विकसित देशों में नगरीय जनसंख्या ज़्यादा है, ग्रामीण भागों के अंदर ग्रामीण जो विकासशील देश हैं उनके अंदर ग्रामीण जनसंख्या ज़्यादा है। साक्षरता, सात वर्ष से अधिक आयु का व्यक्ति जो पढ़ा लिखा हो, किसी भाषा को पढ़ लिख वह समझ सके, साक्षर कहलाता है। समाज में ऐसे लोगों का प्रतिशत साक्षरता कहलाती है। साक्षरता समाज के गुणात्मक स्वरूप को प्रभावित करती है, गुणात्मक पहलू को प्रभावित करती है। विश्व में ये देश हैं Sweden, Finland, Japan, Spain, Denmark, इनके अंदर सौ प्रतिशत साक्षरता पाई जाती है। व्यवसाय, जीविकोपार्जन व भरण पोषण करने के लिए जो व्यवसाय क्रियाएं की जाती हैं उनको व्यवसाय करते हैं। पांच प्रकार के होते हैं। प्राथमिक व्यवसाय में आदिम आखेट, संग्रहण, कृषि, पशुचारण, ये है वह प्राथमिक व्यवसाय हैं। द्वितीयक व्यवसाय में उद्योग शामिल हैं, तृतीयक में सेवा सेक्टर शामिल है, चतुर्थक में उच्च तकनीकी शामिल है और पंचम व्यवसाय नीति निर्धारण के कार्य और सलाहकार के कार्य या उच्च वैज्ञानिक या इंजीनियर के कार्य होते हैं या फिर ठेका पद्धति होती है, उनको है वह पंचम व्यवसाय में शामिल किया जा रहा है। इस प्रकार से ये लेसन समाप्त है। धन्यवाद।